है व्हाट्स अप and आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप Hosting kese ले सकते हो, कैसे खरीद सकते हो एंड wordpress पर आप आपकी website कैसे बना सकते हो। सो गाइस हम वीडियो को चालू करते हैं बिना किसी देरी के intro. So so guys by the way ये वीडियो इस साल का आखिरी वीडियो है, तो I hope आप इस वीडियो को लाइक वगैरह कर दो जैसा भी आपको अच्छा लगे, एंड चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना कंटेंट पसंद आए वीडियो का तो, वरना कोई बात नहीं। एनीवे हम चालू करते हैं। सो सबसे पहले हम बात करते हैं कि अगर आप आपकी कुछ भी वेबसाइट वगैरह चालू करना चाहते हो तो सबसे पहले आपको चाहिए रहती है एक Hosting. उसके बाद पिक्चर में आता है कि wordpress से वेबसाइट वगैरह कैसे बनाए। एंड अब आप आपके मन में सवाल आया कि आप website कैसे, मतलब Hosting kese ले सकते हो, website kaise banaye. तो सबसे पहले इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप Hosting kese लो, डोमेन किस टाइप का लेना चाहिए, सीधे फिर बताऊंगा कि wordpress का website कैसे बना सकते हो। सो गाइस सबसे पहले मैं रिकमेंड करता हूँ कि Hosting लेना है अगर आपको तो एक अच्छी कंपनी चूज़ करो एंड अच्छी रेपुटेटिव, जो कि होस्टिंगर है मेरे हिसाब से। एंड मैं होस्टिंगर को क्यों रिकमेंड करता हूँ उसको मैं कई सारे वीडियोस बना चुका हूँ, जाके देख लेना। होस्टिंगर को मैं बाकी कॉम्पिटिटर से भी कंपेयर कर चुका हूँ, उन्हें भी जाके देख लेना क्यों मैं होस्टिंगर को चूज़ करता हूँ। एनीवे होस्टिंगर की जहाँ तक बात करें तो होस्टिंगर से आप Hosting चूज़ कर सकते हो। एंड इनके तीन मेजर प्लान यहाँ पे देखने को मिलते हैं कि एक इनका सिंगल वेब Hosting देखने को मिलता है, एक प्रीमियम देखने को मिलता है और एक बिजनेस वेब Hosting देखने को मिलता है। गाइस मैं यहाँ पे आपको रिकमेंड करता हूँ कि प्रीमियम वेब Hosting वाला प्लान ले लो, क्योंकि यहाँ पे आप सौ वेबसाइट होस्ट कर सकते हो। एंड सौ वेबसाइट मतलब यहाँ पे आपका एक आइडिया नहीं चला, दूसरा आइडिया चल जाएगा, दूसरा नहीं चला, तीसरा आइडिया चल जाएगा। और इनिशियली आपको एक फ्री डोमेन भी देखने को मिलता है, सब डोमेन तो आप कितने भी ऐड कर सकते हो। अपार्ट फ्रॉम that यहाँ पे हंड्रेड जी बी की एस एस डी स्टोरेज वगैरह मिल जाती है, free domain, S S L certificate, email मिल जाता है, wordpress देखने को मिल जाता है यहाँ पे आपको, एंड एस एच एस वगैरह का सपोर्ट एंड बहुत सारी दूसरी दूसरी चीज़ लाइक क्लाउडफ्लेयर आपको देखने को मिलता है। uh, मतलब twenty four by seven by three sixty five का सपोर्ट देखने को मिलता है। तो इन सभी चीज़ों की वजह से होस्टिंग रिकमेंड है, इसका ये बीच वाला प्लान रिकमेंड है क्योंकि उसमें हंड्रेड वेबसाइट होस्ट करने को मिलती है। तो इससे आप सीधे जाके कार्ट में ऐड कर सकते हो। कार्ट में ऐड करने के बाद यहाँ पे आपको कितने दिन के लिए, कितने महीने के लिए आप चूज़ करना चाहोगे वो आप चूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पे रिकमेंड करता हूँ एटलीस्ट बारह महीने के लिए चूज़ करना। बारह महीने के बाद चूज़ करने के बाद यहाँ पे आप आपकी या होस्टिंगर में आईडी बना सकते हो, लॉगिन वगैरह कर सकते हो। यहाँ पे पेमेंट का सारे मेथड ऑप्शन अवेलेबल है, क्रेडिट कार्ड, यूपीआई, Paytm वगैरह। तो इंडियन यूज़र को भी कोई दिक्कत आने वाली नहीं है। हाँ, जहाँ तक बात करें कूपन कोड की, कूपन कोड आप यहाँ पे लगा सकते हो दीपेश पाल सेवनटीन, जिससे आपको इंस्टेंटली ऑफ देखने को मिल जाएगा। जो भी उस टाइम पे बेटर ऑफर इनकी वेबसाइट पे होगा वो आपको ऑफ देखने को मिल जाएगा। कूपन कोड लगाने के बाद यहाँ पे आप सबमिट टू सिक्योर पेमेंट पे जा सकते हो और पेमेंट आप कंप्लीट कर सकते हो। पेमेंट करने के बाद आप जैसे होस्टिंगर में लॉगिन करोगे, इसके डैशबोर्ड पे इस तरह का कुछ आपको wordpress देखने को मिल जाएगा। बात करते हैं हम इसके आगे इसको कैसे सेटअप करते हैं, आगे देखते हैं।
तो आपको होस्टिंगर में लॉगिन कर लेना होगा। लॉगिन करने के बाद आप होस्टिंगर में ये Hosting के सेक्शन में आ जाओ और यहाँ से आपकी Hosting को चूज कर लो। आपको क्लिक करना होगा मैनेज पे। मैनेज पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का पैनल आपको देखने को मिलेगा, जिसे एच पैनल भी कहते हैं। ये ट्रेडिशनल सी पैनल से काफ़ी अलग है। इसे मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया अपने कुछ दूसरे वीडियोस में।
एनीवे, अब आप वेबसाइट को डिप्लॉय करने के लिए most of the user auto installer या फिर फाइल मैनेजर का यूज़ करेंगे। फाइल मैनेजर का बेसिकली वो लोग यूज़ कर सकते हैं जो लोग कोडिंग से वेबसाइट बनाते हैं एंड कोडिंग से जो कोड वगैरह बनता है वहाँ वो फाइल्स यहाँ पे अपलोड करना है। अब यहाँ पे आपको एक, एक फाइल मैनेजर है जो public underscore H T M L नाम का एक फोल्डर आपको इसके अंदर देखने को मिलेगा। यहाँ पे आके आपको आपकी कोड की सारी फाइल्स को रख देना होगी। उसके बाद जो भी आपने कोडिंग से वेबसाइट बनाई होगी वो वेबसाइट आपको देखने के लग, लग जाएगी। आप अगर कोडिंग से वेबसाइट बनाते हो तो आपको बेसिक इसके आइडियाज़ तो ज़रूर होंगे, बट एनीवे कोई बात नहीं, कोडिंग का आपको कोई आइडिया नहीं तो मैं दूसरा तरीका भी आपको बताता हूँ। वेल, कोडिंग वालों के लिए ये तरीका था। यहाँ पे इस पैनल से आप लिटरली पूरा फोल्डर अपलोड कर सकते हो, फाइल्स अपलोड कर सकते हो, डिलीट वगैरह सारी चीज़ें मैनेज कर सकते हो। लेफ्ट हैंड साइड पे आप स्टोरेज एंड बाकी चीज़ें देख सकते हो। एनीवे ये है उन लोगों के लिए जिन लोगों को कोड से करना है। अब बताता हूँ जिन लोगों को बिना कोड से करना है, वो है ऑटो इंस्टॉलर। ऑटो इंस्टॉलर पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आके मोस्ट ऑफ द लोग आप में से wordpress ही चूज करेंगे एंड wordpress एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है एंड दुनिया की 80 to 90% website I guess WordPress ही बनी हुई है। तो यहाँ पे आके wordpress पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपकी वेबसाइट का नाम वगैरह डाल देना है, यूजर नेम पासवर्ड वगैरह डाल देना, जो भी चीज़ें हैं बेसिक वो सारी चीज़ें आपको डाल देना है। डेटाबेस के लिए आप नया डेटाबेस क्रिएट कर सकते हो, फिर यहाँ पे आप जस्ट सिलेक्ट कर दो क्रिएट न्यू डेटाबेस, पुराना है तो उसको सिलेक्ट कर दो, नॉर्मल सिलेक्शन वाली प्रोसेस है। यहाँ पे क्लिक कर दो इंस्टॉल पे। अब इससे आपकी वेबसाइट पे wordpress इंस्टॉल हो जाएगा। अब हम wordpress में वेबसाइट बनाएंगे कैसे, उसके लिए आप एडिट वेबसाइट बटन पे क्लिक कर दो। इससे क्या होगा, wordpress का पैनल खुल जाएगा। अब wordpress वो जगह है जहाँ से आपकी वेबसाइट मैनेज होगी। अब अभी अब अगर आप wordpress इंस्टॉल करने के बाद आपकी वेबसाइट का यूआरएल खोलोगे, आपकी वेबसाइट का डोमेन खोलोगे तो कुछ डिफॉल्ट टेम्पलेट के साथ देखने को मिलेगा। आपको उसे चेंज करना है तो यहाँ पे अपीयरेंस में आके थीम्स पे क्लिक कीजिए। इसके बाद यहाँ पे आप मल्टीपल, आपको वहाँ पे बहुत सारी थीम्स देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ से आपको एक थीम चूज करना रहेगी। तो वेल, wordpress खुद ही में फ्री में काफ़ी सारी बहुत तरह तरह की थीम्स प्रोवाइड करता है। आपको ई कॉमर्स वेबसाइट चालू करना हो या फिर ब्लॉग चालू करना हो या फिर न्यूज़ वेबसाइट चालू करना हो, कुछ भी करना है तो हर तरह के थीम्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे आप आपके कंफर्ट जोन के हिसाब से एक थीम चूज़ कर लीजिए। मैंने ये वाला थीम चूज़ कर लिया, ये एक ब्लॉगिंग वेबसाइट के लिए काफ़ी बढ़िया है। तो ये कलर में एक वाला थीम मैंने चूज़ कर लिया, इसे क्लिक करके इंस्टॉल कर लिया, एक्टिवेट कर लिया। अब मैं वेबसाइट को जाकर रिफ्रेश करता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेरी वेबसाइट में नया डिजाइन, नया यूआई देखने को मिला। यूआई मतलब यूजर इंटरफेस। इसे आप कस्टमाइज कर सकते हो। कस्टमाइज बटन पे क्लिक करके यहाँ पे लिटरली आपकी वेबसाइट का आप हेडर, लोगो, नाम, पता, एड्रेस, मेन्यू, सारी चीज़ें आप चेंज कर सकते हो। लाइक मैंने ऊपर से लोगो हटा दिया, मैं, मुझे वेबसाइट पर लोगो नहीं चाहिए, मैं यहाँ पे टाइटल डालता हूँ, ओनली टाइटल को सिलेक्ट कर देता हूँ, तो मुझे बस वेबसाइट पर टाइटल देखने को मिलेगा। लोगो बनाने की भी झंझट खत्म हो गई। इस तरह से आप अपनी वेबसाइट में लिटरली सब कुछ कस्टमाइज कर सकते हो। ऊपर सेव कर दिया, वेबसाइट को लोड करोगे, नए चेंजेस आपको दिख जाएंगे।
अब मैं आपको एक पोस्ट करके बताता हूँ। तो इसके लिए आपको आ जाना होगा ये पोस्ट में। यहाँ पे पोस्ट के नीचे आपको एड न्यू का देखने का मिल जाएगा ऑप्शन, क्लिक करना आप इस पर। इस पर क्लिक करने के बाद इस तरह का कुछ इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आके बेसिकली आप आपका पोस्ट राइट कर सकते हो। मैं कुछ भी रैंडम सा टेक्स्ट यहाँ पर डाल देता हूँ, this is test post, and यहाँ पे कुछ पैराग्राफ वगैरह मैं आपके लिए डाल देता हूँ। वेल, यहाँ पे इसके एडिटर में आप देख सकते हो कि सारे लिंक्स, यूआरएल, डाउनलोड के ऑप्शन, फाइल, फोटोज वगैरह सारी चीज़ें आप यहाँ पे एडिट कर सकते हो। आप जैसे जैसे इसको पोस्ट वगैरह के ऑप्शन को एक्सप्लोर करोगे आपको चीज़ें समझ में आ जाएगी। नॉर्मल यूजेस है, कुछ नहीं। आपको राइट हैंड साइड पे यहाँ पे पोस्ट से रिलेटेड ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। लाइक आप जो फीचर इमेज रहता है, थंबनेल रहता है, वो चूज़ कर सकते हो। यहाँ पे टैग्स वगैरह लगा सकते हो, लाइक जो यूट्यूब में टैग्स होते हैं ना, जो कीवर्ड्स होते हैं आपके पोस्ट रिलेटेड, वो कीवर्ड वगैरह कर सकते हो। और भी अलग अलग एसईओ से रिलेटेड सेटिंग है जिन्हें मैंने मेरे दूसरे वीडियो में भी काफ़ी अच्छे से आ, लोगों को समझाया, तो उन वीडियो के बारे में मैं आपको आगे बताता हूँ। एनीवे, पोस्ट को यहाँ पे पब्लिश कर देना। उसके बाद यहाँ पे आप जाकर देख सकते हो आपकी पोस्ट का लिंक। तो ये मेरे पोस्ट मेरा पब्लिश हो चुका है, जिससे दुनिया में कोई भी इंसान आके इसे देख सकता, पढ़ सकता है। अब मैं अपनी वेबसाइट को यहाँ पे रिफ्रेश भी करके बताता हूँ। तो रिफ्रेश करने के बाद ये देख सकते हो कि मेरे मैंने जो रिसेंटली पोस्ट किया है वो यहाँ पे दिख रहा है। वेल, अभी ये मैंने वेबसाइट को इतने अच्छे से एडिट नहीं किया है, इसके यूजर इंटरफेस को, यूआई को। वेल, ये बस आपको एक डेमोन्स्ट्रेशन पर्पस के हिसाब से बता रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये पोस्ट वगैरह सारी चीज़ें देखने को मिल रही है। बाय डिफॉल्ट कमेंट वगैरह के ऑप्शन भी आपको देखने को मिल जाते हैं, तो लोग कमेंट वगैरह कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। आप उसे कमेंट को इनेबल डिसेबल भी कर सकते हो उसकी सेटिंग्स को एक्सप्लोर करके। एनीवे, तो ये था बेसिक। अब आपको थोड़े एडवांस आइडिया चाहिए कि लाइक सारे ऑप्शन आपको देखना है कि सी पैनल के एक एक चीज़ें समझना है, आपको होस्टिंग करके एक एक चीज़ें समझना है, आपको ऐसी कोई वेबसाइट बनानी है कि जिसमें ऑटोमेटिकली न्यूज़ पब्लिश होता रहे, एंड आप एक बार उस पर वेबसाइट को सेटअप कर लो, सेटिंग कर लो, अपने आप कंटेंट आता रहेगा, उस पर ऐड लगा दो और अपना पैसा आते रहेंगे। तो ये पूरी प्रोसेस को मैंने मेरे एक प्लेलिस्ट में समझाया, इसकी लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप जाके देख सकते हो। गूगल एड्स सेटअप करना, वेबसाइट बनाना, सारी चीज़ें बताइए। एडवांस यूजर बनना चाहते हो, समझना चाहते हो तो एक बार इन तीनों वीडियो को देख लेना, काम आएगा।
So guys that's for this video. I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड नोटिफिकेशन बेल को दबाना मत भूलना। And this is Dipesh signing out, meet you soon in next video. Happy new year, bye bye.